जय हिंद दोस्तों, आज एक नई टॉपिक लेकर उपस्थित हुआ हूं, अतः वीडियो को ध्यानपूर्वक और अंत तक देखें। चैनल पर बने रहने के लिए प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। चैनल सब्सक्रिप्शन के लिए कोई चार्ज नहीं है, अतः आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वीडियो जो अपलोड किया जाए वो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो दोस्तों आज की टॉपिक है रामसर स्थल, यानी रामसर साइट्स जो हैं वो आप देखेंगे आज सारे के सारे इंडिया के सारे रामसर साइट एवं WORLD में कितने रामसर साइट हैं और WORLD में सबसे ज़्यादा कहाँ पे साइट्स हैं, हम उन चीज़ों पे आज अध्ययन करने वाले हैं। प्लीज़ वीडियो में ध्यानपूर्वक बने रहें। चलिए शुरू करते हैं। आर्द्र भूमि यानी वेटलैंड किसे कहते हैं, पहले हम इस बात को कर लेते हैं कि इसे कहते किसे हैं। तो स्थल का वह हिस्सा जो हमेशा जल से संतृप्त हो या जल से डूबा रहे आर्द्र आर्द्र भूमि कहलाता है। दोस्तों क्या कहलाता है? आर्द्र भूमि कहलाता है। कौन सा स्थल? वह स्थल जो जल से संतृप्त हो या जल से डूबा रहे। ठीक है, आशा करता हूं बात समझ में आ गई होगी। आर्द्र भूमि में दलदल, दलदली भूमि, झीलें, लैगून, तालाब, डेल्टा, प्रवाल भित्तियां, उथले समुद्र, बाढ़ के मैदान और बहुत कुछ इसमें शामिल होते हैं। यानी ये सभी आर्द्र भूमि में शामिल है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए आर्द्र भूमि का महत्व क्या है, तो आर्द्र भूमि का महत्व समझते हैं। आर्द्र भूमि जैव विविधता के दृष्टिकोण से एक बहुत ही समृद्ध स्थान होता है। ठीक है, जहाँ पे अधिक से अधिक जीवों की उत्पत्ति एवं विभिन्न प्रकार के जीव पाए जाते हैं। आर्द्र भूमि लोगों लोगों, मछली और वन्य जीवों के लिए कई महत्वपूर्ण सेवाएं प्रदान करते हैं, जैसे कि पानी की गुणवत्ता की रक्षा और सुधार, मछली और वन्य जीवों के लिए आवास प्रदान करना, बाढ़ के पानी का भंडारण करना, शुष्क अवधि के दौरान सतह के जल को प्रवाह को बनाए रखना और मिट्टी के क्षरण को कम करना इसका महत्व होता है। यानी आर्द्र भूमि होना अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर नहीं होगा तो ये सारी बातें समझ लीजिए निष्क्रिय अवस्था में पड़ जाएंगी। आगे बात करें रामसर अभिसमय की, तो दुनिया भर में बढ़ते हुए शहरीकरण व औद्योगिकरण के कारण आर्द्र भूमियां का संकुचन हो रहा है। देखिए आर्द्र भूमियां जो हैं वो बढ़ती आबादी के कारण बिल्डिंगों में परिवर्तित हो जा रहे हैं, जो ऐसे लैंड भी हैं, कोई ऐसा संतृप्त लैंड भी है जल से, तो उसे भी जो है मिट्टी का पटाई करके वहाँ पे घर बना ले रहे हैं, तो इससे क्या होगा, उसमें कमी आ रही है। दुनिया भर के महत्वपूर्ण आर्द्र भूमियों को बचाने के लिए इन्हें आर्द्र भूमि का दर्जा दिया गया था, ताकि लोग इस चीज़ को समझ सके, ताकि ये आर्द्र भूमियों की रक्षा कर सके।
आगे बात करते हैं, 2 फरवरी 1971 में ईरान के शहर रामसर में विश्व की आर्द्र भूमियों के संरक्षण के लिए रामसर समझौता हुआ। कहाँ हुआ था दोस्तों? ईरान में हुआ था, रामसर शहर में, ठीक है। और इसे आर्द्र भूमियों पर रामसर समझौते के नाम से भी जाना जाता है। इसे आर्द्र भूमियों पर रामसर समझौते के नाम से भी जाना जाता है और इसका नाम रखा गया था Ramsar convention on wetland of international importance specially as waterfowl habitat. ठीक है दोस्तों, तो याद रखिएगा। और ये लागू होता है 21 दिसंबर 1975 को और विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है, जो है वो आपका उत्तर होगा 2 फरवरी आपका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग रामसर अभिसमय की आगे बात करते हैं। तो शुरुआत में कुल 7 देश ही इसमें शामिल थे। कितने देश शामिल थे? शुरुआत जब हुआ था तो इसमें केवल 7 देश थे। वर्तमान में इसमें कुल देशों की संख्या जो है 171 देशों की संख्या है। और इस सूची में जो भारत शामिल हुआ 1 फरवरी 1982 को शामिल हुआ था रामसर अभिसमय में। प्रत्येक 3 वर्ष के अंतराल पर सदस्य देशों का बैठक होता है। प्रत्येक 3 वर्ष के अंतराल पर रामसर समझौते पर मुद्दा, मुद्दे पर बात होती है या इसकी बैठक होती है। आगे बढ़ते हैं, विश्व में कुल 2424 आर्द्र भूमियां हैं। कितनी है दोस्तों? 2424 आर्द्र भूमियां हैं जो रामसर आर्द्र भूमियों में शामिल हैं। कितनी है? 2424। और सर्वाधिक साइट्स जो हैं वो 175 साइट्स यूनाइटेड किंगडम में है। कितनी है? यूनाइटेड किंगडम में 175 साइट्स हैं। तो दोस्तों याद रखिएगा, विश्व की पहली रामसर साइट जो है कोबोर प्रायद्वीप ऑस्ट्रेलिया का है। कोबोर प्रायद्वीप ऑस्ट्रेलिया का जो 1974 में शामिल किया गया था। कब शामिल किया गया? 1974 में। ये पहला रामसर समझ लीजिए साइट्स है। भारत में कुल रामसर साइटों की संख्या वर्तमान में 49 है। 2022 के अकॉर्डिंग जो है 49 है। भारत की पहली रामसर साइट जो है चिल्का एवं केवलादेव है, जो 1981 में शामिल हुई। चिल्का झील एवं केवलादेव नेशनल पार्क जो है आपका 1981 में शामिल हुआ। सर्वाधिक भारत में उत्तर प्रदेश में आपके रामसर साइट हैं, वो भी कितने? 10 हैं। कितने हैं? 10। सबसे अधिक अपने भारत में सबसे अधिक उत्तर प्रदेश में 10 साइट हैं। सोचिए 49 साइटों में से 10 साइट केवल उत्तर प्रदेश में ही है। आगे बात करें, सबसे बड़ा जो साइट है अपने भारत का वो है सुंदरबन का डेल्टा, 4230 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, जो कि पश्चिम बंगाल राज्य में है। आगे बात करें सबसे छोटे की, तो रेणुका आर्द्रभूमि हिमाचल प्रदेश में है, 0.2 वर्ग किलोमीटर में सबसे छोटा जो है रामसर साइट है इंडिया का।
आगे बढ़ते हैं हम लोग। 2021 में कुल चार राम नए रामसर साइट जोड़े गए हैं। तो वो चार नए रामसर साइट जो हैं 2021 में जो शामिल हुए हैं, सुल्तानपुर का राष्ट्रीय पार्क जो हरियाणा में है, भिंडवास वन्य जीव अभ्यारण्य जो हरियाणा में है ये भी, यानी दो हरियाणा में हो गए और दो गुजरात में है। थोल झील वन्य जीव अभ्यारण्य जो है गुजरात में है और वधावन आर्द्र भूमि जो है वो कहाँ है, गुजरात में है, जो 2021-22 में ये शामिल किए गए हैं। आगे हम लोग बात करते हैं मानव के हस्तक्षेप, प्रौद्योगिकी विकास और प्रदूषण से प्रभावित आर्द्र भूमि को मॉन्टेरक्स रिकॉर्ड में रखा गया है। ठीक है, अब ये रिकॉर्ड में जो है कुल भारत की जो 48 साइट हैं वे रखे गए हैं इसमें, और भारत में केवलादेव राष्ट्रीय पार्क और लोकटक झील जो है इसमें शामिल है। अड़तालीसों साइट में से जो मॉन्टेरक्स जो आपका है मॉन्ट्रियक्स होगा भाई, रिकॉर्ड में शामिल किया गया है इसे। आगे है नेक्स्ट बात करें प्रत्येक राज्यों की, तो प्रत्येक राज्यों में कौन-कौन से रामसर साइट हैं उनको हम ध्यानपूर्वक देखेंगे। तो आप लोग वीडियो को ध्यानपूर्वक समझने का प्रयास कीजिए कि किस राज्य में कितने रामसर साइट हैं और कौन-कौन हैं। तो सबसे पहले हम उत्तर प्रदेश राज्य की बात करेंगे। तो उत्तर प्रदेश राज्य में जो है कुल 10 साइट्स हैं। तो 10 साइट में हम देखेंगे हर एक साइट को। तो देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे ऊपरी गंगा, ऊपरी गंगा नदी की। ऊपरी गंगा नदी जो ब्रजघाट से नरौरा क्षेत्र में आता है, ब्रजघाट से नरौरा क्षेत्र में आता है, और इसका जो रामसर में साइट में से शामिल किया गया सन 2005 में से शामिल किया गया। कब किया गया? 2005 में ऊपरी गंगा नदी को जो है रामसर साइट के रूप में शामिल किया गया। आगे बात करते हैं हम लोग sandy birds, sandy bird sanctuary जो है ये जो है आपका स्थित है आप हरदोई जिले में। किस जिले में? हरदोई जिले में ये स्थित है। और इसकी जो स्थापना हुई यानी रामसर साइट में शामिल हुआ तो 2009 में शामिल हुआ ये। अगला बात करें नवाबगंज बर्ड सेंचुरी की, तो नवाबगंज बर्ड सेंचुरी जो है उन्नाव में है और ये भी 2019 में शामिल हुआ है, 2019 में शामिल हुआ। हाँ, बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य की बात करें अगर, तो बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये आपका 2022 में संत कबीर नगर में स्थित है। ये 2022 में इसे शामिल किया गया, संत कबीर नगर में स्थित है। और आगे बात करते हैं हम लोग, नेक्स्ट है पार्वती अर्गा बर्ड सेंचुरी जो है, पार्वती अर्गा बर्ड सेंचुरी 2019 में शामिल किया गया और ये गोंडा में है। कहाँ है? गोंडा में है। अगला बात करें किथम झील या सूर सरोवर झील की बात करें तो किथम झील या सूर सरोवर झील की बात करें तो ये आगरा में है। 2020 में इसे शामिल किया गया। कब शामिल किया गया? 2020 में। अगला बात करें सरसई की, तो सरसई जो आपका है इसे भी 2020 में शामिल किया गया और ये इटावा में है। सरसई कहाँ है? नल झील जो है ये इटावा में है। नेक्स्ट बात करते हैं शमन बर्ड सेंचुरी जो है ये आपका मैनपुरी में है और ये 2019 में शामिल किया गया। और लास्ट है हैदरपुर वेटलैंड जो है आपका, यानी आर्द्र भूमि जो है ये 2021 में शामिल की गई और ये है बिजनौर जिले में। किसमें है? बिजनौर जिले में। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से हमारा उत्तर प्रदेश के सारे साइट्स खत्म हुए। नेक्स्ट राज्य है आपका पंजाब राज्य, जिसमें हम देखेंगे कुछ साइट्स को। देखिए पंजाब राज्य में जो है कांजली आर्द्र भूमि, कांजली आर्द्र भूमि जो है आपका 2002 में सबसे पहले यही शामिल किया गया था। कांजली आपका, सॉरी हरिके भी है, हरिके 1990 में सबसे पहले ये शामिल किया गया था, फिर उसके बाद कांजली शामिल किया गया था। कांजली झील ये है, ये क्या है? झील है जो रामसर साइट में शामिल हुआ। आगे बात करें हम लोग केशोपुर की, तो केशोपुर जो शामिल हुआ ये शामिल हुआ 2019 में। और केशोपुर जो है कम्युनिटी रिजर्व है, अर्थात जो है समुदाय समुदायों का संरक्षण के लिए बनाया गया है। आगे बात करें हम लोग नेक्स्ट आपका ब्यास कम्युनिटी रिजर्व जो है ये आपका जो है 2019 में शामिल हुआ। कब शामिल हुआ? 2019 में रामसर साइट में शामिल हुआ। आगे बात करते हैं नांगल वाला, तो 2019 में नांगल वाला दोस्तों 2019 में ज़्यादा से ज़्यादा भारत के रामसर साइट शामिल हुए हैं। नेक्स्ट बात करें रोपड़ वेटलैंड, तो रोपड़ वेटलैंड जो है 2002 में, 2002 में शामिल किया गया रोपड़ आर्द्र भूमि को। ठीक है, तो ये आपके छह ठो जो हैं पंजाब राज्य में आर्द्र भूमियाँ हैं। आगे बात करते हैं जम्मू कश्मीर की, तो जम्मू कश्मीर में जो है तीन है, बूलर और सूरिसर और सूरिसर मनसर झील और होकेरा आर्द्र भूमि झील, ये जो है आपके तीन हैं साइट्स। और कब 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 शामिल, कौन शामिल किया गया, तो बूलर 1990 में शामिल किया गया, 1990 में, और होकेरा जो है ये 2005 में शामिल किया गया, 2005 में शामिल किया गया। और जो आपका सुरिनसर है ये है आपका 2005 में इसको भी शामिल किया गया है।
तो आपने देखा ये जम्मू कश्मीर की तीन हैं और लद्दाख की दो हैं, जो जिसमें से हम देख रहे हैं सोमोरीरी और शोकर, ये दोनों जो हैं लद्दाख लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में स्थित हैं। तो ये जो है एक 2020 में, एक 2002 में, तो मोरेरी जो है, मोरेरी जो है ये आपका 2002 में शामिल हुआ। किस वर्ष शामिल हुआ? तो 2002 में शामिल हुआ। और शोकर जो है 2020 में शामिल हुआ आर्द्र भूमि में। ठीक है, तो इस तरह से दो ये लद्दाख के हो जाएंगे और तीन जो है आपके जम्मू कश्मीर के हो जाएंगे। आगे बात करते हैं हम लोग हिमाचल प्रदेश के। तो हिमाचल प्रदेश में देखेंगे पोंग बाथ झील, चंद्रताल झील और रेणुका झील, ये तीन झीलें हैं हिमाचल प्रदेश की जो आर्द्र भूमि में शामिल हैं, यानी वेटलैंड में शामिल है ये। तो ये जो है कब कब शामिल की गई हिमाचल प्रदेश वाली? तो अगर पोंग बांध झील की बात करें तो 2002 में, किस वर्ष? 2002 में। और चंदेर या चंद्रताल की बात करें तो 2005 में। और यही बात रेणुका की करें तो रेणुका भी 2005 में जो है शामिल किया गया आर्द्र भूमि में। ठीक है, तो ये हो गए आपके हिमाचल प्रदेश की। नेक्स्ट राज्य आपका केरल है और केरल के हम लोग तीन साइड देखेंगे। तीन साइड में हम देखेंगे अष्टमुदी झील। सबसे पहले देखेंगे अष्टमुदी झील, जिसको 2002 में, 2002 में वेटलैंड में शामिल किया गया। अगला हम देखेंगे वेम्बानड झील की बात करें तो वेम्बानड झील भी 2002 में ही वेटलैंड साइट में शामिल हुआ। और बात करें अगला नेक्स्ट है सस्त सस्तम कोट्टा जो है झील है, ये इसे भी 2002 में ही शामिल किया गया। तो आप दोस्तों याद रखिएगा केरल के सारे वेटलैंड जो हैं वो सन 2002 में ही शामिल किए गए हैं। ठीक है, याद रखिएगा। अगला बात करें गुजरात की, तो गुजरात के मेनली आपके चार साइट देखने को मिलेंगे, जिसमें खिजड़िया वन्य जीव अभ्यारण्य और नल सरोवर बर्ड सेंचुरी, वधावन आर्द्रभूमि और थोल झील, थोल झील वाइल्ड, वाइल्ड सेंचुरी जो है आपका ये जो है गुजरात राज्य में स्थित है। अब कौन कब शामिल किया गया उसकी बात करें तो नल सरोवर जो है 2012 में शामिल किया गया। नल सरोवर कब शामिल किया गया? 2012 में शामिल किया गया। थोल झील जो है ये शामिल किया गया 2021 में, 2021 में। और बाधवाना जो शामिल किया गया या बधावन जो शामिल किया गया ये भी 2021 में ही शामिल किया गया। अगला जो है खिजड़िया जो है ये 2022 में शामिल किया गया है। खिजड़िया कब शामिल किया गया? 2022 में शामिल किया गया रामसर साइट्स में।
आगे बात करें महाराष्ट्र के कुछ साइट्स की, तो महाराष्ट्र के महाराष्ट्र के दो साइट्स हैं, न, नंदूर मधमेश्वर झील जो है और लोनार झील, ये दो प्रमुख आपके इधर से भी हो जाएंगे, महाराष्ट्र से भी। तो नंदूर मधमेश्वर जो है, मध्यमेश्वर 2019 में शामिल किया गया, 2019 में रामसर साइट बना और 2020 में लोनार जो है झील जो है रामसर साइट बना। नेक्स्ट राज्य की बात कर लेते हैं ओडिशा राज्य की। तो ओडिशा राज्य में हम देखेंगे कि भीतरकनिका 2002 में 2002 में रामसर साइट बना भीतरकनिका, ठीक। दूसरा है आपका चिल्का, कौन है? चिल्का, जो 1981 में भारत का पहला भारत का पहला वेटलैंड है। कौन है? चिल्का जो है भारत का पहला वेटलैंड है, आर्द्र भूमि है पहला, ठीक है। दोस्तों याद रखिएगा, केवलादेव भी इसी के साथ शामिल किया गया था, किसके साथ? चिल्का के साथ। आगे हरियाणा राज्य की बात करें तो सुल्तानपुर नेशनल पार्क और भिंडवास जो है वाइल्ड सेंचुरी जो है ये आपके हरियाणा में है। तो ये कब कब शामिल हुए? तो हरियाणा वाला सुल्तानपुर 2021 में शामिल हुआ, किस वर्ष? 2021 में, और भिंडवास भी 2021 में ही शामिल हुआ है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा आप लोग, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आगे बात करते हैं सांभर झील और केवलादेव नेशनल पार्क जो है ये आपका स्थित है, जो वो स्थित है आपका राजस्थान राज्य में। कहाँ पर स्थित है? राजस्थान राज्य में ये स्थित है। और केवलादेव को पक्षियों का स्वर्ग भी कहा जाता है। केवलादेव को क्या कहा जाता है? पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है। तो केवलादेव नेशनल पार्क जो है 1981 में शामिल हुआ, जैसा कि मैंने अभी पीछे बताया, ठीक है। और सांभर झील जो है 1990 में ये रामसर साइट बना। तो दोस्तों याद रखिएगा, इक्यासी में केवलादेव और 90 में सांभर झील जो है रामसर साइट बना। नेक्स्ट बात करते हैं पश्चिम बंगाल की। तो पश्चिम बंगाल में सुंदरबन और पूर्वी कोलकाता जो है ये दो आपके आर्द्र भूमि यानी वेटलैंड हैं। तो इसमें आप देखेंगे पश्चिम बंगाल में तो पूर्वी कोलकाता जो रहा ये 2002 में 2002 में वेटलैंड बना और सुंदरबन जो है ये 2019 में वेटलैंड बनाया गया, ठीक है, यानी आर्द्र भूमि में शामिल किया गया। आगे बात करते हैं हम लोग तमिलनाडु राज्य की। तो तमिलनाडु में एकमात्र है पॉइंट कैलीमेर जो है ये वाइल्ड सेंचुरी है, ये वाइल्ड सेंचुरी ये शामिल किया गया 2002 में शामिल किया गया। इसे कब किया गया? 2002 में पॉइंट कैलीमेर वाइल्ड सेंचुरी। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग, नेक्स्ट राज्य आपका हो जाएगा त्रिपुरा और मणिपुर। त्रिपुरा में रुद्र सागर झील और मणिपुर में लोकटक झील, ये दोनों जो है रामसर साइट में शामिल हुई। तो जो त्रिपुरा का रुद्र सागर है ये 2005 में शामिल हुआ, 2005 में, और लोकटक जो है 1990 में ही शामिल कर लिया गया था। कब शामिल कर लिया गया था? 1990 में ही। ठीक है, तो याद रखिएगा मणिपुर वाला 1990, त्रिपुरा वाला रुद्र सागर झील 2005 में शामिल किया गया। नेक्स्ट राज्य की बात करें तो आंध्र प्रदेश की आर्द्र भूमि है, जिसमें आपको देख सकते हैं कोलेरू झील। कौन झील? कोलेरू झील, जो 2002 में आर्द्र भूमि में शामिल किया गया। किस वर्ष किया गया? 2002 में। अगला बात करें दीपोर बिल, जो कि आपका असम में है और असम का एकमात्र आर्द्र भूमि क्षेत्र है। तो असम का दीपोर बिल जो है सन 2002 में इसे आर्द्र भूमि के रूप में शामिल किया गया। किस वर्ष किया गया? सन 2002 में आर्द्र भूमि के रूप में शामिल किया गया। और यही बिहार राज्य की बात करें तो कंवरताल या काबरताल झील जो है बिहार का एकमात्र आर्द्र भूमि क्षेत्र है, तो ये 2020 में शामिल किया गया है। कब शामिल किया गया है? 2020 में। 20 से बिहार, 20 से बिहार आपको याद रखना है कि 2020 में कंवरताल या काबरताल झील जो है रामसर साइट में शामिल किया गया। आगे बात करते हैं उत्तराखंड राज्य की। तो उत्तराखंड राज्य जो है आर्द्र भूमि जो है इसमें आसन बैराज जो है ये 2020 में शामिल किया गया है। ठीक है, किस कब शामिल किया गया? 2020 में शामिल किया गया। और ये एक कम्युनिटी रिजर्व है, यानी समुदायों का संरक्षण जोन है ये। तो दोस्तों आप लोग याद रखिएगा ये कहाँ है? उत्तराखंड में है। तो इस तरह से ये टॉपिक जो है यहाँ पे ख़त्म होती है। तो आप लोग प्लीज़ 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 चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें।